जय हिंद मित्रों, fire कॉलेज दिबियापुर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि हम लोगों ने पहले देखा कि पहले पार्ट में हम लोगों ने Knots का अध्ययन किया, अब हम लोग उसका दूसरा पार्ट देखने के लिए रेडी है। चलिए शुरू करते हैं। चलिए आज शुरू करते हैं हम लोग Knots का दूसरा पार्ट। ठीक है, पहले पार्ट में आप लोगों ने कुछ गांठें सीखी, उसके बाद की गांठें आज आपको इस पार्ट में बताते हैं। चलिए सबसे पहले आती है आपकी Clove Hitch. Clove Hitch उसको बोलते हैं खूंटा गांठ, आप लोगों को आती है। Clove Hitch के दो तरीके हम बता देंगे आपको। सबसे पहला तरीका, रस्सा लिया, ठीक, एक लूप बाहर से, एक लूप अंदर से, ठीक, और जैसा है उसको वैसा ही रख दिया, ठीक, इसको इसमें से डाल दिया और पकड़ के खींच दिया, ठीक, ये आपका हो गया Clove Hitch, ठीक, खूंटा गांठ जो आप बोलते हैं, ठीक है, समझ में आया। ये आपका Clove Hitch हो गया, खूंटा गांठ। एक बार और बता देते हैं, एक लूप बाहर से, एक लूप अंदर से, और जैसा है उसको वैसा ही रख दीजिए, बीच में डाल दीजिए, आपका खूंटा गांठ तैयार है। ठीक है, इसको पकड़ के खींच दो, टाइट कर दो, खूंटा गांठ आपका लग गया। ठीक है, ऐसे ही लगाते हैं ना। एक और तरीका है, जैसे अभी तो आपने क्या किया, लूप बना के खूंटे में डाल दिया, कोई बड़ी चीज है तो पहले से ही डालना पड़ेगा ना, तो उसमें क्या करते हैं हम लोग, हाथ पे बांध के दिखाते हैं आपको, ऐसे डोरी ऐसे डाल के इधर तरफ लिया, लेके बीच में से निकाल दिया, ये आपकी सेम वही गांठ बन गई। दो लूप, जैसे एक बाहर था एक अंदर था, और पकड़ के खींच दिया, है सेम, समझ में आया। दो तरीके हो गए आपके सेम। आपको ऐसे डालना है, दूसरी तरफ ले जाके डालना है और इसी लूप में से निकाल देना है। ये आपका खूंटा गांठ बनके तैयार हो गया। ठीक, इसको कहीं भी आप कोई भी चीज़ रस्से का यूज लेना है, एक जगह इस सिरे पे बांधना है तो उसको इस जगह यूज करते हैं। ठीक है, दूसरा आता है आपका Rolling Hitch. Rolling Hitch में किसी भी चीज को आप नीचे से ऊपर या कैसे भी करके आपको ले जाना है, कोई भी चीज बांधनी है, ठीक है, जैसे ब्रांच है या और कोई भी चीज है, हम लोगों को ऊपर fire फाइटिंग कर रहे हैं और नीचे से चीज को ले जाना है, तो कैसे करेंगे, सेम ऐसे ही होता है ये भी।
इसमें क्या करते हैं, आपने ये डाला एक लूप इधर, इसमें बस डबल बन जाता है, डबल बंद के और इसको खींच दीजिए, ये आपका ये तीन बनेंगे इसमें, ठीक, तीन लूप बनेंगे। ये आपका रोलिंग हिच है। जब ऊपर ले जाना है तो इसमें एक हमने बोला था halfhitch, बताया था आपको, इस तरह से halfhitch बनता है, halfhitch एक और लगा दिया और खींच के, ठीक है, समझ में आ गया? देखा आपने? एक बार और देख लीजिए। एक चक्कर मारा, एक और मार के इस लूप में से निकाल दिया और टाइट कर दिया, ठीक। ये तीन लूप आपके बन गए, टाइट हो गया रस्सा। अब इधर पे एक दूसरे हिस्से पे एक halfhitch और लगा दी और इसको लेके ऊपर आप ले जा सकते हैं। halfhitch मैंने बताया था कभी भी अकेले नहीं लगती है, वो लगती है हमेशा Clove Hitch के साथ, रोलिंग हिच के साथ, ठीक है। अकेले कभी भी halfhitch आपको नहीं लगेगी, ठीक है, क्योंकि वो एक सपोर्टर का कार्य करती है, ठीक। ये हो गया। अब तीसरा होता है Timber Hitch. Timber Hitch में क्या होता है, रस्से को आप चेक करते हैं कि रस्सा मजबूत है या नहीं। उसको कैसे करते हैं, ऐसे सेम मैं हाथ पे ही बात आपको दिखा रहा हूं। इसमें क्या होता है, एक आपने थंब नॉट बांधी, तब तक इसको घुमाइए जब तक कि रस्सा आपका खत्म ना हो जाए, ठीक। अब इस तरह से खींच के इसको रस्से को चेक किया जाएगा। सपोर्ट के लिए एक इधर पे halfhitch, जैसे कोई पोल वोल है उसमें आपको बांध के चेक करना है, सपोर्ट के लिए एक halfhitch और बांध दिया, मजबूत हो गया। अब इसको रस्से को हम खींच के चेक करेंगे कि रस्सा मजबूत है या नहीं, ठीक है। समझ में आया? जिसको समझ में आ रहा है अच्छी बात है, नहीं समझ में आ रहा है वीडियो को बार बार देखिए, रस्से को हाथ में लीजिए, रस्से को हाथ में लेके ही आप सीख पाएंगे, ऐसे पढ़ने से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। एक बार और बता देते हैं। आपने ये लिया, एक थंब नॉट बांधा, थंब नॉट को तब तक घुमाइए जब तक कि वो रस्सा खत्म ना हो जाए। हमने थोड़ा लूज लेके इसलिए बताया क्योंकि आप लोगों को समझ में आए, क्योंकि हम वहीं अगर एकदम कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इतना हो गया, रस्सा आपका खत्म हो गया। रस्से खत्म होने के बाद उसको खींच दीजिए। मैं तरीका बता रहा हूँ, थोड़ा पास में ही लगाना है आपको, टाइट रहे जिससे। और इसके बाद एक थंब नॉट बांध के इसको टाइट करके आपको खींचना है, ठीक। ये आपका हो जाएगा रस्से का चेक, रस्सा सही है या काम करने योग्य है या नहीं।
अब आती है आपकी bowline. bowline बहुत ही इंपॉर्टेंट गांठ है, fire सर्विस में bowline बांधना सभी को आना चाहिए, ठीक। bowline अगर आपको नहीं आती है तो आपको बहुत दिक्कत हो जाएगी fire सर्विस में, ठीक। और कठिन गांठ गांठ मानी जाती है लेकिन कठिन होती नहीं है। हम बताएंगे आपको, सीख जाएंगे अच्छे से, है ना। देखिए पहला तरीका, आप एक रस्सा लीजिए, इसको सिंपल सा एक ऊपर से लूप बनाइए, बनाया ऊपर से, ठीक। रस्से के टुकड़े को नीचे से ली के और उंगली पे छोड़ दीजिए। उंगली पे छोड़ने के बाद इसको यहाँ से खींच के हम लोग इसी लूप में फिर से डाल देते हैं और टाइट कर दिया। आपकी bowline बंध के तैयार है। ये फांसी वाली गांठ नहीं है, फांसी वाली गांठ ऊपर और नीचे होती है, ये कहीं से आपकी हिलेगी नहीं, खिसकेगी नहीं, चाहे कोई भी हिस्सा इसका खींच के देख लीजिए। देखिए आप आइए, खींच के देखिए इसको, नहीं खींच रही ना, ठीक है, बैठ जाइए। इसको दो तीन तरीके हैं बांधने के, ठीक। अभी आपने हमने हमने आपको एक ही तरीका बताया है, एक बार और इसको देख लीजिए जिससे आपको अच्छे से बांधना आ जाए। रस्से को आपने ये लिया, ठीक, एक लूप बनाया नॉर्मल, ठीक है, सिंपल सा एक लूप बनाया। लूप बना के थोड़ा बड़ा कर लीजिए, ऊपर से बना के आपने इससे डाला और रस्से पे छोड़ दिया, ठीक। छोड़ने के बाद फिर इसी रस्से में आपने फिर से डाल के और इस रस्से के साथ में खींच दिया। ये आपकी bowline बनके तैयार हो जाएगी, ठीक है। इसका कार्य क्या है? ये रेस्क्यू कार्य की कार्य में काम आती है। bowline हमेशा रेस्क्यू वर्क में काम आती है। कोई भी आग में आपका फंसा हुआ व्यक्ति है उसको बाहर निकालने के लिए, उसको नीचे भेजने के लिए, ठीक है, bowline का कार्य कर, bowline आपका इसी कार्य में आती है, ठीक है, रेस्क्यू कार्य में। दूसरी चीज, गांठ एक रेस्क्यू और भी होता है इसका, कमर में बांध के, ठीक, जैसे ये लिखा हुआ है कमर पे बांध के। कमर पे किस तरह से बांधेंगे? कमर पे हमने ये बांधा, कमर में इस तरह से बांध के इस तरह पकड़ेंगे, दिख रहा है सभी को? चलिए फिर क्या करते हैं हम लोग, रस्से के ऊपर से, ठीक है, ध्यान से देखना, रस्से के ऊपर से लेके हमने ये किया, ठीक है, अभी छोड़ना नहीं है इसको। फिर इस रस्से के नीचे से लेके अब हमें छोड़ के थोड़ा ऊपर से पकड़ लेना है। क्या किया हमने? ऊपर से पकड़ लिया। अब अपने हाथ को इससे निकाल दीजिए और ये ठीक, पूरी टाइट हो गई है कमर में। इससे आप बी ए सेट पहन के कहीं भी अंधेरे कमरे में मास्क लगा के आप जा सकते हैं, उससे आपको, और एक हिस्सा आपके कमरे के बाहर होगा तो आपको ये पता रहता है अंधेरे में कि हम कहाँ से आए थे और हमको कहाँ, जैसे ये रास्ता हमने वहाँ पे बांध दिया थंब नॉट बांध के, और हम सीधे सीधे चले गए, या कोई आदमी हमारा वहाँ पकड़े हुए हैं, हम वापस चले गए, और वापस हमको जब आना है तो हम रस्सा पकड़ के ही आ जाएंगे। हमको पता है कि हम कहाँ से आए थे और हमको कहाँ निकलना है। आपका ऑक्सीजन मास्क जैसे खत्म हो रहा है, ऑक्सीजन सिलेंडर उसमें बी ए सेट में ऑक्सीजन खत्म हो रही है और आपको तुरंत निकलना है, आपने देख लिया, समझ में आ गया आपको, तो उसी रास्ते से तुरंत निकल सकते हैं। अगर रास्ता भटक गए तो दिक्कत आपको भी हो जाएगी। एक बार और देख लीजिए, रस्से को इस तरह पकड़ना है, इधर से ऊपर से डाल के ये कर लेना है, ठीक है, थोड़ा लूज कर देते हैं, ऊपर से डाल के अपनी तरफ आपने ले लिया, ठीक। अब रस्से के नीचे से ऊपर से इधर पकड़ लीजिए, पकड़ के कुछ नहीं करना है, कुछ सब छूटा हुआ है, बस अपना हाथ बाहर निकालना है आपको। क्या करना है, ये आपकी गांठ bowline बन के तैयार हो गई है, ठीक है। सीख गए? नहीं, अभी नहीं सीख गए, अभी वीडियो को बार बार देखिए, हाथ में रस्सा लीजिए तब सीख गए, प्रैक्टिकल में जब अच्छे नंबर लाइए तब सीख गए, ठीक है। चलिए अब होती है रनिंग bowline. रनिंग bowline क्या होता है कि एक सेम bowline तरीके से ही हमने bowline बांधी, छोटी सी बांधेंगे। क्या करेंगे, बहुत छोटी बांधेंगे। हमने ये किया, ज़्यादा छोटी हो रही है, इतना ले लीजिए। हमने एक लूप बनाया, डाला, इधर से खींच के फिर से हमने उसी में डाल दिया और पकड़ के खींच दिया, एक गांठ बन के तैयार हो गई, bowline बन गई। अब क्या करना है, जैसे पानी में कोई चीज़ है, कोई आदमी है, कैसे भी करके आपको उस चीज़ को निकालना है, तो क्या करेंगे, इस हिस्से को, जो रस्सा है, इस हिस्से को इसी bowline में से निकाल दिया और ये कहीं भी हमने डाल दिया, ठीक। जैसे ये चेयर है, हमने ऐसे करके ये डाल दिया, ठीक है, फंसा दिया, मतलब दूर से फेंक के फंसा दिया। अब ऐसे ही ये है और हमने ये हिस्सा पकड़ के खींच लिया। अभी क्या होगा, ये हिस्सा पूरा टाइट होता चला जाएगा। ये देखिए इस तरह से पूरा ये टाइट हो गया और हम लोग आराम से कोई भी चीज़ को पास में ला सकते हैं, ठीक है। ये bowline के सहारे से हुआ है, ठीक है। एक बार और बता देते हैं, ये एक लूप बनाया, इधर डाला, इसको छोड़ दिया, इसको पकड़ के फिर हमने इसी रूप में डाल के इसको खींच दिया। एक छोटी bowline बनके तैयार हो गई है। अब इसी bowline में हम इस रस्से को डाल के एक फंदा टाइप का बना लेंगे। ठीक है, दिख रहा है, एक फंदा टाइप का बना लिया और हमने इसी फंदे को ऐसे करके डाल दिया और जैसे ही इस फंदे को उस चीज में पड़ेगा तो इसको रस्से को हम खींचेंगे, टाइट हो जाएगा। इस तरह से किसी भी चीज को आप, किसी भी आदमी को पानी में डूब रहा है तो उसको पकड़ के आप खींच सकते हैं। ठीक है, चलिए चलिए अब आती है ऑन द बाइट। इसमें क्या है, अगर आपको bowline बांधना आता है तो आप chairknot का भी यूज कर सकते हैं। chairknot जैसे नहीं आती है, बो, bowline आती है तो bowline से ही आप chairknot का यूज कर सकते हैं। इसमें क्या है, डबल का आपको रस्सा करना है, बीचों बीच आप ये रस्से के बीचों बीच से सेंटर पॉइंट से पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद आप इस तरह करेंगे, सेम वैसे जैसे आपने किया था, रस्से के बीचों बीच पकड़ के एक आपने लूप बनाया, ठीक है, डबल रस्से से लूप बना के डाल दिया, छोड़ दिया, फिर इसको खींच के इसी लूप में फिर से डाल दीजिए और पकड़ के इसी के साथ में खींच दीजिए। ठीक, ये आपकी bowline बन के तैयार हो गई है। अब दो लूप आपके बन गए थे, ये आपकी chairknot भी बन के तैयार हो गई है। ठीक, ये chairknot का एक रूप है, ना कि chairknot. ठीक है, chairknot आपको बताना बताते हैं अभी। ये आपकी अगर chairknot बनना नहीं आता है तो इससे आप रेस्क्यू वर्क कर सकते हैं। एक बार और बता दें, इसमें डबल रस्सा लेते हैं, डबल रस्से को आपने इससे लिया, ठीक है, आपने सीधा एक लूप बनाया, सेम वैसे ही जैसे bowline बांधते हैं वैसे ही सेम बांध रहे हैं, बस डबल रस्से से बांध रहे हैं। बीच में से लिया, इधर डाल दी, डाल के इधर डाल के नीचे में से निकाल दिया और पकड़ के खींच दिया। अब दो लूप बन गए, ये chairknot बन के तैयार हो गई। ठीक, समझ में आया अमित? चलिए अब आ जाते हैं हम लोग chairknot. Chairknot क्या होता है, रस्से के बीचों बीच, इसमें बहुत बड़ा रस्सा चाहिए आपको, ठीक, क्योंकि रेस्क्यू वर्क करेंगे। रस्से के बीचों बीच आपने पकड़ लिया, ठीक, रस्से को बीचों बीच से पकड़ना है, जितना बड़ा आपका रस्सा हो। एक लूप बाहर से एक लूप अंदर से लेके आपको ऐसे रखना है, बाहर वाले हिस्से को अंदर से, अंदर वाले हिस्से को बाहर से पकड़ के आपने खींच दिया। अब यहाँ रख के नीचे वाले हिस्से को आपने पूरा खींचते चले गए और ये पूरा हिस्सा आपका बढ़ जाएगा। ठीक है, अब ऐसे ही इस हिस्से को भी इस कंधे तक लाना है। नीचे से खींचेंगे, नीचे वाला ही खींचेगा, ऊपर वाला नहीं खींचेगा। यहाँ तक आ गया, एक लूप बड़ा बन गया, एक लूप छोटा बन गया, और ऊपर वाले दोनों हिस्से को पकड़ के हमने टाइट कर दिया। ठीक, अब ये रस्सा टाइट भी हो गया, अब नीचे से नहीं खींचेगा। ठीक, एक लूप बड़ा बना, एक लूप छोटा बना। छोटे वाले लूप को हम लोग छाती पे और बड़े वाले लूप को हम लोगों को टांगों में डालना है। चेयर के तरीके से रेस्क्यू करना है, ऊपर से कोई आदमी आपको नीचे उतारना है। ठीक, ऊपर मंजिल फंसा हुआ है आग में, तो इस तरह से बड़ा जो छोटा हिस्सा है वो कंधे में जाएगा और बड़ा हिस्सा टांगों में जाएगा। चेयर के तरीके से उसको करेंगे। और थोड़ा टाइट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके एक एक, जैसे ये छोटा हिस्सा है, एक halfhitch और लगा देंगे। क्या करेंगे, halfhitch कैसे लगाएंगे पता है ना सभी को। लगाया, बीच में से इसको निकाल दिया और पकड़ के खींच दिया। ऐसे ही इस तरफ भी करना है, लगाया और बीच में से खींच दिया, पकड़ के खींच दिया। ठीक है, दोनों तरफ एक एक halfhitch हमने लगा दी। अब ये थोड़ा और टाइट हो गया, मजबूत हो गया। ठीक, आपने ऐसे करके, और जो हिस्सा छाती पे है वो हिस्सा दीवार से दूर रखेंगे। अब इस रस्सी को पकड़ के हम लोग बड़ी बड़ी रस्सी को पकड़ के इधर खींचेंगे, जिससे कि सिर उसका नीचे उतारते हुए वक्त दीवार से ना टकराए। ठीक है, इस तरह से करेंगे तो ये रेस्क्यू वर्क हो गया। chairknot इस तरह से बनती है। सीख गए सभी लोग? एक बार और देख लीजिए, खुल गई। ठीक है, अभी क्या करेंगे, बीचों बीच एकदम रस्से के, बहुत बड़ा रस्सा चाहिए इसके लिए, ठीक, क्योंकि पता नहीं तीन मंजिल पे है, चार मंजिल पे है। तो आपने क्या किया, एक इस लूप इधर से, एक लूप इधर से इधर कर दिया। ठीक है, ये बना। अब बाहर वाला अंदर, अंदर वाला बाहर, पकड़ के आपने इसको खींच दिया और यहाँ रख लिया गांठ को, और नीचे वाले हिस्से को खींचते चले गए, अपना पूरा हाथ हमने बड़ा कर दिया। ठीक, सॉरी, ठीक है, हो गया। अब इस वाले हिस्से को जहां हमारा हाथ था वो और खींच के इस कंधे तक रख लिया। ठीक, एक हिस्सा छोटा एक हिस्सा बड़ा हो गया। अब ऊपर वाले हिस्सों को पकड़ के खींच दिया, ये टाइट हो जाएगा। टाइट होने के बाद इस तरफ जो रस्सा है इससे एक हमने एक halfhitch लगा के, ठीक, टाइट कर दिया। ठीक, मजबूती के लिए केवल ऐसे ही इसमें एक halfhitch लगा के टाइट कर दीजिए। कहाँ गया, चलिए, ठीक है, टाइट हो गया। ये आपकी chairknot बनके तैयार। ठीक है।
ठीक, सभी लोग जो नहीं सीख पाए हैं वो एक बार वीडियो देखिए, बार बार देखिए और रस्से को हाथ में लेके देखिए, आप लोग बिल्कुल सीख जाएंगे। ठीक है, आती है कैट्सपा। ठीक, कैट्सपा में क्या होता है कि कोई लपेटा हुआ होज रखा है, होज को समझते हैं ना, तो लपेटा हुआ होज रखा है जिससे हम लोगों को fire फाइटिंग करनी है, पाइप है, उसके फीमेल कपलिंग में लक्स लगे होते हैं, होते हैं, और वो अंदर साइड होता है, होता है फीमेल कपलिंग अंदर होता है, तो उसको हम लोग पकड़ के लपेटा हुआ होज पूरा लपेटा भी रहे और ऊपर पहुंच जाए, वो है कैट्सपा। कैसे करेंगे? एक लूप आपने इधर से, एक लूप आपने इधर से लगाया, ठीक, और दो तीन अंटा ले लीजिए, कम से कम तीन बार घुमाइए, और इसको इधर से घुमाइए तीन बार। ठीक, ये जो आपके बन गए हैं ये आपके इधर पकड़ लीजिए। अब ये दोनों चीज जो बन गई है आपकी, इधर टाइट और हो जाएगा, ये दोनों हिस्से जो हैं आपके लक्स में फंसेंगे और ऊपर एक थंब नॉट बंध जाएगी। ठीक, पूरा हिस्सा अगर डबल करेंगे तो थंब नॉट हम लगा देंगे। ठीक है, एक थंब नॉट ऊपर लगाए जिससे मजबूती हो जाए, ये इधर उधर ना भागे। और दोनों हिस्से, ये दोनों हिस्से जो मेरे उंगलियों में हैं वो लक्स में आपके फंसेंगे, फीमेल कपलिंग के लक्स में। पता है ना, जिसको पकड़ के खींचते हैं, कपलिंग ब्रांच को खोलते हैं कपलिंग से, है ना, तो उसमें जो है लक्स फंसा के और पूरा ये ऊपर तक ऐसे खींचते हुए चला जाएगा। ये हो गई आपकी कैट्सपा। सिंपल है, एक बार और बता देते हैं। एक हिस्सा बाहर से, एक हिस्सा अंदर से, और जिस तरह से किया है उसी तरह से दो तीन बार घुमा दीजिए। ठीक है, ऐसे ही इसको घुमा दीजिए और बस पकड़ के हमने दोनों हिस्से खींच लिए, ये हो गया। ठीक है, और ऊपर थंब नॉट एक जरूर लगाएंगे। ठीक, ये हो गई आपकी कैट्सपा। इसको होज को ऊपर ले जाते हैं, लपेटा हुआ होज खुले ना। ठीक, अब आ जाते हैं हम लोग सीप सैंक। सीप सैंक पता क्या होता है? जैसे कोई भी रस्सी है ये, ठीक, हमको पता है कि ये रस्सी इस जगह से कमजोर है, क्या है, अगर और कोई दूसरी रस्सी हमारे पास है भी नहीं, हमको इससे chairknot बांधनी है या हम हमने हमसे इस रस्से से हमको कैट्सपा बांधनी है, chairknot बांधनी है, bowline बांधनी, कुछ भी करना है और ये रस्सी कमजोर है, अगर हम लोग काम में लाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो उसको क्या करते हैं, बीच वाले इससे बीच वाले, जैसे ये हिस्सा कमजोर है इधर ले लिया, बीचों बीच सेंटर पे उसको रखा, इधर से एक पकड़ लिया, इधर से पकड़ लिया, बीच वाला हिस्सा कहाँ पहुंच गया, बीच में है ना, जो टूटा वाला हिस्सा है बीच में ही तो है, ठीक है। अब इसको हमें मजबूत करना है केवल, बीच वाला हिस्सा कमजोर था, हमने बीच वाले हिस्से को छोड़ दीजिए। यहाँ इधर एक हमने एक क्या किया, halfhitch लगा दी, पकड़ के इसको खींच दीजिए, टाइट कर दीजिए। ऐसे ही इस जगह एक हमने halfhitch लगा दी और पकड़ के टाइट कर दीजिए, ठीक, खींचिए इसको। अब टूटे वाले हिस्से पे कोई फर्क पड़ेगा? रस्सी हमने मजबूत कर दी क्योंकि उस पर जोर ही नहीं पड़ रहा है। हमारी रस्सी यहाँ से मजबूत है और यहाँ से मजबूत है, बीच वाले हिस्से पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, वो लूज है, ठीक। खूब टूटी रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस तरह से आप लोग काम में टूटे हिस्से को भी लाएंगे, ठीक है, और आसानी से खुल लिया जाए। एक बार और बता दें, बीच टूटा हिस्सा यहाँ है सपोज that, ठीक है, मार्कर से निशान लगा दें, ठीक है, इधर है, ठीक। हमने ये किया और हमने ये किया और इसको बीच में लाया, ठीक है ना, बीच में। अब इसको क्या किया हमने, सॉरी थोड़ा इधर रखिए, ऐसे बीच में ही तो है। अब इसको छोड़ दीजिए, यहाँ पे हमने एक halfhitch लगा दी और टाइट कर दिया, मजबूत। इधर भी एक हमने halfhitch लगा दी और पकड़ के इसको खींच दिया, टाइट हो गई। टूटा हिस्सा बीच में है ना अभी भी, ये देखिए, कोई दिक्कत, खूब पकड़ के खींचिए इसको, टूटे हिस्से पे कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा है, ठीक है। आपने और गांठें आज लगाना सीख ली। चलिए, ये सारी गांठें आपको प्रैक्टिकल में पूछी जा सकती हैं और आपको और भी ज़रूरत पड़ सकती है fire सर्विस में, तो आप इसको वीडियो को बार-बार देखिए और सीखने का प्रयास कीजिए, हाथ में रस्सा लेके प्रयास कीजिए, ठीक है। सभी लोग दोनों पार्ट्स को देखेंगे और सीखेंगे। चलिए, जय। आज आप लोगों ने Knots का दूसरा पार्ट भी देखा। आप लोगों उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको उस वीडियो समझ में नहीं आया तो बार-बार उसको देखिए, सीखने का ट्राई कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।